Hello guys, good morning, welcome to this platform. Guys, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे Yes Bank लिमिटेड से एक बहुत बहुत बड़ी अपडेट। आपको ये बड़ी अपडेट ना लगे लेकिन बहुत बड़ी अपडेट है। Yes Bank बेसिकली आपको बताना चाहूँगा, Salesforce एक तरीके का कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट एक सॉफ्टवेयर होता है, उससे एक collaboration किया है। इस collaboration से किस तरीके से बैंक को फ़ायदा होगा इस वीडियो के अंदर आपको पूरा पता चल जाएगा। ध्यान से देखना, ध्यान से सुनना। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ Salesforce होता क्या है। एक एग्जाम्पल से, छोटा सा एग्जाम्पल आपको बताना चाहूँगा, उससे आप समझें। आपको जब किसी आप मॉल में जाते हो सामान खरीदने, कोई आप क्लोथिंग या कोई भी चीज़ खरीदने जाते हो और उस मॉल में पहली बार जाते हो, ठीक है, और उस मॉल में छः महीने बाद फिर जाते हो, तो वो जो आपका जो, जो शॉपकीपर होता है जहाँ आप बिलिंग कराते हो, वो आपको पकड़ लेता है कि आपने उसकी शॉप पे, आप उस मॉल में लास्ट टाइम कब विजिट करे थे, राइट, और कितने की आपने शॉपिंग करी थी, क्या-क्या खरीदा था, ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन सिस्टम पे अपलोडेड होती है, राइट। ऐसा क्यों, कभी सोचा आपने? ऐसा इसलिए ताकि कस्टमर के बिहेवियर को पढ़ा जा सके, कस्टमर का एक्चुअली ओरिएंटेशन क्या है, किस तरीके का कस्टमर है, लो वैल्यूड कस्टमर है, हाई वैल्यूड कस्टमर है, क्या खरीदना चाहता है, किस तरीके का मूड है, उसकी इंफॉर्मेशन क्या है, उसका मोबाइल नंबर क्या है, एड्रेस क्या है। जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है आपकी इंफॉर्मेशन सिस्टम क्लाउड के ऊपर स्टोर हो जाती है, राइट। उससे क्या होता है, उससे कस्टमर से रिलेशन बनता है, कस्टमर से एक कनेक्टिविटी बनती है, जिससे एक यूनिफाइड एक्सपीरियंस क्रिएट होता है कस्टमर्स का बिजनेस के थ्रू। तो ये एक, एक, एक रिटेल लेवल की ग्रोथ में एक बढ़िया ज़बरदस्त तरीके की you know boost मिलता है। तो कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट कुछ नहीं, ये एक तरीके का एक सॉफ्टवेयर है जो पूरा का पूरा सिस्टम ऑटोमेशन के ऊपर बेस्ड है, यानी मैनुअली यहाँ पे किसी तरीके की इन्वॉल्वमेंट की ज़रूरत नहीं है। पूरा का पूरा काम सिस्टम ऑटोमेटिक करता है कि आपने लास्ट टाइम कितने का लोन लिया था या कौन सा आपने प्रोडक्ट ख़रीदा था, क्या आप चाहते हैं, क्या आपकी दिक्कतें, मतलब बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपकी सिस्टम क्लाउड के ऊपर स्टोर हो जाती है, जिससे आपके साथ में कस्टमर के साथ में you know products को सेल करना आसान हो जाए। तो उसी टेक्नोलॉजी को, कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट टेक्नोलॉजी को Salesforce यूज़ करता है। तो आप Salesforce कोई ऐसा नहीं, आप ऐसा ना समझो, Salesforce का मतलब ये नहीं है कि मतलब लोगों की टीम है, है ना? ऐसा नहीं है। Salesforce एक तरीके का कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट को करने का एक सॉफ्टवेयर है, बहुत बड़ा सॉफ्टवेयर है और एक ग्लोबल लीडर सॉफ्टवेयर है। यानी दुनिया के दिग्गज सॉफ्टवेयर्स में से, दुनिया के दिग्गज कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर में से एक है, जिसका नाम मैं ले रहा हूँ आपके सामने Salesforce. तो यहाँ पे क्या हुआ है, अब देखो यहाँ पे हेडिंग आपको पता चलेगा, Yes Bank collaboration collaborates with Salesforce to enhance customer experience. क्या मतलब है इसका? अपने कस्टमर के एक्सपीरियंस को अच्छे से जानने के लिए, अच्छे से समझने के लिए, अच्छे से पकड़ने के लिए कि कस्टमर का ओरिएंटेशन क्या है, चाहता क्या है वो, उसके लिए इन्होंने Salesforce के प्लेटफॉर्म को ज्वाइन किया है, कोलैबोरेट किया है। Salesforce पूरा का पूरा डेटा कलेक्ट करता है अपने क्लाउड के ऊपर, जिससे कस्टमर्स को अच्छे से पकड़ा जा सके कि वो चाहता क्या है और इससे अपने बैंक के रिटेल ग्रोथ को बढ़ावा दिया जा सके। तो यहाँ पे बैंक की, बैंक का फ़ायदा कैसे होगा वो मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। पहले इस आर्टिकल के अंदर जो मेन पॉइंट है आपको समझा देता हूँ तीन से चार मिनट में, दो से तीन मिनट में। तो Salesforce एक तरीके का ग्लोबल लीडर है सीआरएम में, आपको पता चल गया होगा। इसके बाद देखिए Yes Bank ने collaboration किया है ताकि वो अपने नेक्स्ट जनरेशन टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म को पावर दे सके, यानी उसको you know, उसको बहुत ज़्यादा पावरफुल बना सके ताकि वो रिटेल लेंडिंग बिजनेस को ग्रोथ करा सके। और ये बैंक के साथ में बिल्कुल लाइन में है। बैंक का गोल है कि अपने रिटेल एसेट पोर्टफोलियो को स्केल अप करा जाए, उसको दुगना, तीन गुना, चार गुना कर दिया जाए, राइट। रिटेल एसेट पोर्टफोलियो, इसी काम को आगे ले जाने में Yes Bank का Salesforce प्लेटफॉर्म के साथ में जो collaboration है काफ़ी हद तक मदद करेगा, काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। यहाँ पे Yes Bank की लिवरेजिंग स्ट्रेंथ को यूज़ करके या लिवरेजिंग इस, या इस Yes Bank की जो टेक्नोलॉजी कैपेबिलिटीज़ हैं Salesforce के प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हुए, उसके ऊपर लिवरेज करते हुए, ये collaboration का मेन एम है कि ये कस्टमर्स के साथ साथ में एक यूनिफाइड एक्सपीरियंस गेन कर सके, एंगेज कर सके, ताकि रिटेल सेक्टर की जो ग्रोथ है उसको एग्रेसिव बनाया जा सके, राइट। एग्रेसिवली मतलब Yes Bank बेसिकली चाहता है कि ये एग्रेसिवली ग्रोथ करे रिटेल सेक्टर में।
और आपको बताना चाहूँगा सबसे इम्पोर्टेंट बात कि Yes Bank इंडिया के अंदर जितने भी बैंकिंग सिस्टम है सब में से पहला ऐसा बैंक है जो Salesforce प्लेटफॉर्म को यूज़ कर रहा है लोन ओरिजिनेशन और प्रोसेसिंग के लिए, और कोई ऐसा बैंक नहीं है। तो इसका मेन काम होगा अपने रिटेल सेक्टर की ग्रोथ को स्केलिंग अप करना। इससे क्या होगा कि जो इंटरमीडिएट जो मैनुअल प्रोसेसिंग होती है वो सब भी ख़त्म हो जाएगी, जिससे टर्न अराउंड टाइम यानी टी ए टी भी कम हो जाएगा। तो इससे क्या होगा, लोन को डिसबर्समेंट करने में बहुत आसानी होगी, उसको प्रोसेस करने में आसानी होगी, उसको ये जज करने में आसानी होगी कि जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, ठीक है, जो लोन बांट रहे हैं, ठीक है, उनकी क्या इनपुट है, किस तरीके की उनकी परफॉर्मेंस है, मतलब ए टू जेड हर चीज़ Salesforce, Salesforce प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हुए ये इनको पता चलेगा, जिससे ये अपने बिजनेस को, अपने retail business को ऊपर ले जाने में बहुत ज़्यादा मदद करेंगे। समझो कि ये जे कर्व की तरह इनकी ग्रोथ को मदद करने वाला है Salesforce के साथ collaboration. तो वैसे बहुत कुछ लिखा है, बताने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी आप लोगों के समझने के लिए। I hope आपको पॉइंट समझ में आ गया होगा Yes Bank लिमिटेड का Salesforce के साथ collaboration का क्या सेंस है और बैंक को ग्रोथ कैसे होगी, जैसे आपकी भी ग्रोथ उसी में शामिल है। So this is all I would like to terminate right here. If you are new here, consider subscribing, and if you want to open Demat account, follow the link given in description box of this video. Have a good day.